हलो बच्चो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे आज जो हम वाक्षीट डिसकस करेंगे बच्चो वो है कक्षा हमारी 6-8 और इसमें जो बच्चो हम डिसकस करने वाले हैं वो है वाक्षीट नंबर 59 जो की हिंदी मिडियम में है और डेट है इसकी 11 सेप्टेंबर 2020 यहाँ पर हमेशा की तरह बच्चो आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ पर आपको अपने क्लाश टीचर कर नाम लिखना है ठीक है स्टुडेंट्स तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बड़ी अच्छी दो बच्चे आपस में डिसकस कर रहे हैं कोरोना जो आजकर फैला हुआ है उसके बारे में बता रहे हैं कि हाँ कोरोना की वज़े से हम स्कूल नहीं जा पारे तो वो सब को डिटेल में हम कोशन अंसर भी करेंगे इसमें तो जल्दी से आप वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप न्यू यूजर है जिससे कि आपको वाकशीट जैसे ही मैं अपलोड करूं तुरंत आपके मोबाइल में पहुच जाए ठीक है बच्चो तो मिलते हैं यहां पर स्टार्ट करते हैं पहली वीडियो जो कि हमारी वीडियो है वो टॉपिक है हमारा हमें पता है आप कोरोना के कारण घर से बाहर बहुत कम निकल पा रहे हैं बिलकुल आज कल जो कोरोना फैला हुआ है इंडिया में पूरे वर्ड में उसकी वज़े से हम गौर्डमिंट ने भी और सभी ने ये कहा है कि घर से बाहर जरूरी है तो ही निकलिए अधरवाइज आप घर पे ही रही है तो इसी कारण हम कोरोना की वज़े से ही घर से बाहर कम निकल पा रहे हैं अपने विद्याले और कक्षा के मित्रों को तो सबसे अधिक याद कर रहे ह आप देखते होंगे कि घर पे रहते हैं तो थोड़ा सा मतलब ज़्यादा टाइम होने के बाद विद्याले और कक्षा में जो मित्र थे आपके उनको आप मिस्करना स्टार्ट कर देते हो और याद बहुत आती है इस समय मोबाइल मित्रों, रिष्टेदारों, शिक्षपों आदी से जुड़ाने का सबसे बड़ा माद्यों है क्योंकि बाहर जा नहीं सकते तो घर में बैठे ही अगर आपको मित्रों, रिष्टेदार या शिक्षपों टीचर से बात करनी है तो सबसे बड़ा माद्यों क्या है बच्चों मोबाइल ठीक है तो मोबाइल यहाँ पर आ कैसी चीज है जिससे कि आप भारतों जानी सकते मित्रों समंधियों जिसी से भी बात करनी है अपनी बाते शेयर करते हो रापस में खुशिया भी शेयर करते हो आज अपने किसी प्रिय को फोन करके उनका हाल जानिए आज जो वाकशीट में हमें करना है बच्चों वो क्या कर किसी भी प्रिय जो भी आपको प्रिय दोस्त लगता है उसको फोन करिए और उसका हाल जानिए उनके दुवारा समय के सदूपियोग की जानकारी लीजिए उनके उनसे जब बात कर रहे होंगे आप तो समय का सदूपियोग क्या आपको जानकारी लेनी है बच्चो आप फोन प साथ चर्चा करते हैं किस तरह से आप उनका हाल चाल पूशते हो और बाते करने लगते हो अंत में क्या बोल कर आप फोन को रखते हैं इनी सब बातों का ध्यान रखते हुए दो मित्रों के मोबाइल पर बाचेत या समवाद की कलपना करते हुए नीचे दिये गए चितरों में स्थानों को लिखना है तो बच्चे यहाँ पर आपको क्या करना है पांच कोशन आपसे पुछे हुए है पहला कोशन यही है कि आप कैसे शुरुवात करते हो जब आप मित्र को फोन करते हो उसके बाद उसका हाल चाल पहला मित्र उसके बाद यहाँ पर बोलता है फिर दूसरा मित्र यहाँ बोलता है इस तरह से आपको सारी चीजे देखो पांच कोशन पुछे हुए है पांच कोशन का आपको जवाभ यहाँ पर बच्चो देना है ठीक है यह ए स्पेस दिया हुए है इसमें आपको लिखना है ठीक है बच्चो अब क्या लिखोंगे अब माइन में कोश्चन आ रहा हुआ सर आपने अंसर तो बताया ही नहीं बिलकुल आपके माइन में कोश्चन सही है अंसर की तरब मैं मूव कर रहा हूँ तो जैसे कि मैंने दो यहां पर लिखे एक पहला जो पर्षन है वो है अमित और दूसरा जो पर्षन है वो है सुमेत मतलब दो दोस्त आपस में बहुत जिगरी दोस्त है यह आपस में फोन बात कर रहे हैं तो अमित ने सुमेत को फोन मिलाया तो अमित ने पूछा हेलो सुमेत बातचीत कैसे स्टार्ट करते हो आप तो यही कहते हो हेलो सुमेद तो वहाँ से reply आता है हेलो अमेद ठीक है बच्चों तो यह बातचीत शुरूओ गई उसके बाद आपको हाल लेना है दूसरा क्या था question पहला question का answer मिल गया दूसरा question क्या था हाल चाल कैसे लेते हो तो फिर अमेद पुछता है कैसे हो सुमिद तुम तो सुमिद कहता है मैं अच्छा हूँ तुम कैसे हो तो दोनों ने आपस में एक दूसरे का हाल चाल लिया फिर तीसरा question था कि आप यह पूछोंगे आज का जो समय का बाते हो रही है उसके बारे में आप बात करोंगे तो आपने अंसर दिया मैं भी अच्छा हूँ स्कूल की बहुत याद आ रही है तो आपने सुमित को बोला कि स्कूल की बहुत याद आ रही है तो सुमित ने का हाँ अमित मुझे भी पर कोरोना की वज़े से कुछ नहीं कर सकते हो उपर लिखा हुआ था बच्चो कि कोरोना की वज़े से आप स्कूल विद्याले नहीं जा पारे हो घर में ही रह रहे हो और फोन एक बहुत अच्छा माध्यम है बातचीत का आज के टाइम में जिसमें आप अपने परिवार अपने सैमित्र या किसी से भी आप बात कर सकते हो ठीक है बच्चो तो तीसरे परशन का उत्तर मिल गया चोथा परशन क्या था वहाँ पर आप ये बताऊंगे कि हाँ क्या कर रहे हो आप आजकल तो आपने कहा अमित ने कहा हाँ कोरोना की वज़े से नहीं दे रही है डेवाईज और आपकी पढ़ाई का लोस नहीं होने दे रहें और आपको डेवाईज आपको वक्षीट कंप्लेट करने पड़ती है इससे क्या है आपको टच में रहते हो आप पढ़ाईगे और आपको यह नहीं लगता है कि हाँ आजा हमें हमारे पास कोई काम नह तो इस तरह से क्या है यह पांचो कोश्चन जो उपर दिये हुए थे यह आपको बच्चो यहां पर फिल करने है और मैंने यहां पर आपके अंसर लिख दिये ठीक है बच्चो तो वीडियो को जल्दी से लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले अगर आप न्यू यूजर है ठीक है बच्चो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वर्क्षीट में अभी के लिए थेंक्यू अग्यू अग्यू अ